नमस्ते, मैं डॉक्टर कल्पेश चौहान आज आपसे बात करूंगा vitiligo के बारे में। vitiligo कैसे होता है इसे लेकर vitiligo के लिए आप क्या ट्रीटमेंट ले सकते हो, इसके बारे में आज हम बात करेंगे। vitiligo जो कि स्किन के ऊपर वाइट पैचेस तैयार होने वाली एक क्रोनिक प्रोग्रेसिव डिसीज़ है। इसमें तो पहले छोटे-छोटे पैचेस बनते हैं, फिर वो पैचेस धीरे-धीरे करके बढ़ते जाते हैं और स्किन के अलग-अलग हिस्सों पर भी फैल सकते हैं। अब देखते हैं vitiligo होता कैसे है। हमारी जो स्किन होती है उसके अंदर कुछ सेल्स होते हैं जिसे हम मेलानोसाइट्स कहते हैं। अब मेलानोसाइट सेल्स जो है वो मेलानिन नाम का पिगमेंट सिक्रेट करती है जो कि स्किन के कलर के लिए भी रिस्पॉन्सिबल होते हैं। लेकिन कुछ कारणवश ये मेलानोसाइट सेल्स जो है वो डिस्ट्रॉय हो जाते हैं और वो मेलानिन पिगमेंट नहीं सिक्रेट कर पाते। उसी वजह से स्किन में डीपिगमेंटेशन स्टार्ट हो जाता है और स्किन अपना कलर खोने लगती है और उसी की वजह से वाइट पैचेस तैयार होने लगते हैं। और जो भी ये वाइट पैचेस है वो शरीर में धीरे-धीरे करके बढ़ते जाते हैं। हमारे जो बॉडी में जब भी vitiligo तैयार होता है तो उसके जो पैचेस होते हैं उसकी बॉर्डर काफ़ी प्रोमिनेंट होती है। अगर नॉर्मल स्किन और पैच की बात करें तो इसके बीच में हमें एक प्रोमिनेंट बॉर्डर नज़र आती है। अब ये जो भी पैच होते हैं उसके ऊपर जो भी बाल होते हैं वो भी वाइट कलर के हो जाते हैं और इसकी जो भी स्किन होती है वो काफ़ी सेंसिटिव होती है। इसीलिए हम जब बहुत पेशेंट में देखते हैं कि उस पैचेस पे जो है पेशेंट को ईचिंग होता है। अब देखते हैं vitiligo किन कारणों की वजह से होता है। अब देखा जाए तो इसका अभी तक कोई फिक्स कारण तो नहीं पता चला है, लेकिन यह एक ऑटो इम्यून डिसीज़ है जिसमें आपके खुद के इम्यूनोसाइट सेल्स जो है वो आपके मेलानोसाइट सेल्स को डिस्ट्रॉय कर देती है और उसके वजह से vitiligo के पैचेस तैयार होना शुरू हो जाते हैं। लेकिन इसके अलावा कुछ ऐसे कारण भी हो है जिसके वजह से vitiligo ट्रांसमिट होता है, जैसे कि हेरिडिटरी फैक्टर, अनुवांशिकता। अगर माता-पिता को vitiligo के पैचेस हो तो उनके बच्चों में भी 30 टू 40% चांसेस हो जाते हैं कि उनके बच्चों में भी vitiligo आ सकता है। और कुछ लोग जैसे कि केमिकल के साथ केमिकल फैक्ट्री में काम करते हैं, उन्हें भी वाइट पैचेस आने के चांसेस होते हैं। अब ये तो कारण हो गए जिनकी वजह से vitiligo होता है, लेकिन इसी के साथ जर्मन न्यू मेडिसिन्स के रिसर्च के द्वारा भी पता चला है कि आपके किसी क्लोज वन के दूर जाने से या फिर दूर जाने के डर से भी vitiligo हो सकता है। अगर वर्ल्ड वाइड की बात करें तो vitiligo लगभग 1% लोगों में है, लेकिन इंडिया की ही बात करें तो ये लगभग 8% लोगों में इसकी तकलीफ देखी जाती है। अब देखते हैं vitiligo के पैचेस आते कहाँ कहाँ पर है। अब इसका कोई स्पेसिफिक बॉडी पार्ट तो है नहीं जिस पे कि vitiligo आ जाए, लेकिन ये आपके फिंगर पर भी आ सकते हैं, हाथों पर भी आ सकते हैं, पैरों पर भी आ सकते हैं, चेहरे पर, पीठ पर, बालों में, जेनाइटल्स एरिया पे भी। ऐसे vitiligo के पैचेस कहीं पर भी आ सकते हैं। लेकिन एक बार ये पैचेस आ गए तो ये शरीर में धीरे-धीरे करके बढ़ते जाते हैं। अगर एज ग्रुप की बात करें तो ये बच्चों में भी हो सकता है, बूढ़े लोगों में भी हो सकता है, जवान लोगों में भी हो सकता है। अगर एज ग्रुप की बात करें तो ये ऐसे कोई फिक्स नहीं है।
और अगर जेंडर की बात करें तो मेल और फीमेल में भी इसकी होने की संभावनाएं लगभग समान होती है। अब vitiligo कोई जानलेवा बीमारी तो है नहीं, लेकिन इसकी वजह से पेशेंट काफ़ी शर्मिंदगी महसूस करता है। जब भी सोशल स्टेटस पे कहीं पर भी जाता है तो अपने अपना कॉन्फिडेंस खो बैठता है और इसी वजह से बहुत लोगों में हम देखते हैं कि वो एंजाइटी के भी शिकार हो जाते हैं। अब इन सब में ट्रीटमेंट की बात करना बहुत आवश्यक है, क्योंकि ये एक अंदरूनी बीमारी है, इसका इलाज भी जड़ से करना ज़रूरी है। अगर आप लोकल ऑइंटमेंट के सहारे अगर इसकी ट्रीटमेंट करते हो तो आपके एक जगह के पैचेस तो जा सकते हैं, लेकिन ये पैचेस किसी और जगह पर भी आ सकते हैं। तो इसी वजह से आप homeopathy के सहायता से इसकी ट्रीटमेंट लीजिए, क्योंकि इसमें लाइट, जेंटल और परमानेंट ठीक करने वाली ट्रीटमेंट है। आप थोड़ा पेशेंस रखिए, स्ट्रेस मत लीजिए, क्योंकि स्ट्रेस भी इसका एक फैक्टर है जिसके वजह से vitiligo बढ़ता है। बिना स्ट्रेस लिए आप ट्रीटमेंट लीजिए ताकि आपको एक अच्छा रिजल्ट मिल सके। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, इन्फॉर्मेटिव लगा हो, तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.